हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल maths se dosti में। दोस्तों आज हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, छः इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यूजफुल होगा। दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी कोई नए वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारा प्रॉफिट एंड लॉस पे है, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन इस प्रकार है, एक परिवार प्रति माह रुपीज़ दो सौ चालीस चीनी खरीद, दो सौ चालीस रुपये में चीनी खरीदने पर खर्च करता है, यानी दो सौ चालीस रुपये वो चीनी पे खर्च करता है एक परिवार। चीनी के मूल्य में पच्चीस परसेंट की वृद्धि होने पर इस मद पर खर्च की जा रही राशि की अपरिवर्तित रखने के लिए परिवार को चीनी के मासिक उपभोग में वन पॉइंट फाइव के जी की कमी करनी पड़ती है। चीनी का बढ़ा हुआ प्रति केजी क्या है, यानी प्रति केजी दाम क्या है, ये हमें निकालना है दोस्तों। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि एक परिवार है जो दो सौ चालीस रुपया चीनी खरीदने में खर्चा करता है। अब क्या होता है दोस्तों, चीनी का मूल्य है जो पच्चीस परसेंट वृद्धि हो जाता है, जिसके कारण अब चीनी परिवार कम खर्च करता है। कितना कम खर्च करता है, तो वन पॉइंट फाइव के जी चीनी कम खर्च करता है। तो बढ़ा हुआ चीनी का दाम क्या है, ये हमें निकालना है दोस्तों। तो इस तरह क्वेश्चन को दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे सॉल्व करेंगे। आप जानते हैं कि प्राइस इनटू कंजम्पशन बराबर क्या होता है दोस्तों, टोटल एक्सपेंडिचर। यानी कहने का अर्थ क्या है कि प्राइस जो हो रहा है और जो खपत है इनको गुना करके टोटल खर्चा के बराबर होगा। तो दोस्तों कितना पच्चीस परसेंट का वृद्धि हो रहा है प्राइस में। पच्चीस परसेंट क्या होता है दोस्तों, तो पच्चीस परसेंट का मतलब होता है वन बाई फोर, यानी पहले प्राइस चार था, अब कितना हो रहा है, बढ़ रहा है। तो ओल्ड प्राइस दोस्तों चार था, अब बढ़ रहा है, पच्चीस परसेंट का इंक्रीजमेंट हो रहा है, यानी प्लस वन बढ़ रहा है। तो प्राइस कितना हो गया दोस्तों, पाँच हो गया। तो कंजप्शन जो खपत है दोस्तों, हमें वही क्या करना है दोस्तों, जो हमारा खपत है वो क्या होगा, हमारा जो टोटल एक्सपेंडिचर है वो सेम रखना है। तो कंजप्शन कैसे हम लोग निकालेंगे दोस्तों, तो बस आपको उल्टा कर देना है, चार यहाँ पाँच है, यहाँ पाँच लिख दीजिए इंटू चार लिख दीजिए। दोस्तों अभी भी हम लोग बीस रुपये खर्च कर रहे हैं, अभी भी हम लोग क्या कर रहे हैं, बीस रुपये खर्च कर रहे हैं। तो हमें उल्टा कर देना होता है, यानी कंजप्शन कितना है, पाँच और चार का दोस्तों, ठीक है। तो अब हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि यही दिया हुआ है कि वन पॉइंट फाइव के जी की कमी करनी पड़ती है, लेकिन पहले हम लोग पाँच के जी उपयोग करते थे, लेकिन चीनी का दाम बढ़ गया तो हम लोग क्या कर रहे हैं, चार के जी यानी चार यूनिट हम लोग उपयोग कर रहे हैं। तो कितना का डिफरेंस है दोस्तों, एक यूनिट का डिफरेंस है। इसी एक यूनिट का डिफरेंस दिया हुआ दोस्तों वन पॉइंट फाइव के जी, तो वन पॉइंट फाइव के जी इसी का दिया हुआ है। यानी शुरुआत में दोस्तों हम लोग एक यूनिट का वैल्यू वन पॉइंट फाइव है, तो फाइव यूनिट का वैल्यू कितना होगा, तो 7.5 यानी शुरुआत में 7.5 केजी का हम लोग उपयोग करते थे, लेकिन चीनी का दाम बढ़ गया तो कितना का उपयोग कर रहे हैं दोस्तों? तो पंद्रह गुने चार यानी सिक्स पॉइंट जीरो यानी छः के जी पे पहले साढ़े सात के जी दाम, साढ़े सात के जी हम लोग चीनी खरीदते थे, लेकिन प्राइस में बढ़ोतरी के कारण अब हम लोग छः के जी चीनी खरीद रहे हैं। तो चीनी का बढ़ा हुआ मूल्य क्या होगा? तो कितना रुपये में चीनी खरीद रहे हैं? दो सौ चालीस रुपये में। और चीनी खरीद के कितना रहे हैं? तो छः के जी खरीद रहे हैं। यानी प्राइस कैसे निकलेगा दोस्तों? टोटल कितना रुपया है? दो सौ चालीस रुपये है, बटा में छः के जी चीनी खरीद रहे हैं तो बटा में सिक्स कर दीजिए, तो कितना आ गया दोस्तों? चालीस रुपये प्रति के जी हमारा आंसर हो गया। कितना हो गया? चालीस रुपये प्रति के जी हमारा आंसर हो गया। तो कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर बी। तो डायरेक्ट हम लोग कैसे करते हैं दोस्तों? प्राइस इंटू कंजप्शन इतना लिखने का जरूरत थोड़ी नहीं था, ओल्ड प्राइस लिखते, ओल्ड और न्यू लिखते चार पाँच, फिर हम लोग जान लेते कि एक का क्या है दोस्तों डिफरेंस है, तो एक का वन पॉइंट फाइव के जी, फिर आप निकाल लेते हैं कि हमारा जो कितना के जी हम लोग नया एक्सपेंड कर रहे हैं, यानी कितना के जी हम लोग कंज्यूम कर रहे हैं, तो सिक्स के जी कंज्यूम कर रहे हैं। प्राइस कितना है? दो सौ चालीस, दो सौ चालीस बटा छः यानी चालीस के जी रुपया पर के जी हमारा दाम है चीनी का। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन समझ में आया हो कैसे सॉल्व करना है इसको। तो आइए क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू हमारा इस प्रकार है, जो कि औसत पर आधारित क्वेश्चन है हमारा। एक कार्यालय के पूरे स्टाफ का औसत वेतन पैंतीस सौ साठ रुपये प्रति माह है। अधिकारियों का औसत वेतन चौवन सौ रुपये प्रति माह है तथा गैर अधिकारियों के लिए यह छब्बीस सौ रुपये प्रति माह है। तो यदि अधिकारियों की संख्या बारह है तो कार्यालय में गैर अधिकारियों की संख्या बताइए। दोस्तों यहाँ पे हम लोग एलिगेशन मेथड लगा के आराम से निकाल सकते हैं कि कार्यालय में कितना गैर अधिकारियों की संख्या है। कैसे? तो एक है दोस्तों कार्यालय है जहाँ पे स्टाफ होते हैं, वो एक अधिकारी हैं और एक गैर अधिकारी हैं। तो आप लिख लीजिए अधिकारी, अधिकारी, ठीक है, और यहाँ गैर अधिकारी, गैर अधिकारी। अब दोस्तों अधिकारी कितना औसत वेतन है? तो चौवन सौ है और गैर अधिकारी का छब्बीस सौ है। और दोस्तों बीच में क्या होगा? तो बीच में पूरे स्टाफ का यानी अधिकारी और गैर अधिकारी कितना है? तो पैंतीस सौ साठ है। बस आप एलिगेशन मेथड लगा दें तो हमारा क्या आ जाएगा, जो रेशियो आएगा दोस्तों, ये हमारा जो रेशियो आएगा वो टोटल जो अधिकारी और गैर अधिकारी हैं उनका रेशियो आएगा। तो माइनस कीजिए, बड़ा में से छोटा घटाना है क्रॉस से, तो चौवन माइनस पैंतीस सौ साठ कितना हो जाएगा हमारा, दो सौ कितना हो जाएगा दोस्तों, घटाएंगे तो जीरो चार कितना होगा, घटाइए चौवन सौ और पैंतीस सौ साठ, जीरो चार तीन आठ हो गया, यानी अठारह सौ चालीस आएगा दोस्तों, अठारह सौ चालीस। यहाँ कितना आएगा, छब्बीस सौ है, छब्बीस सौ में चार जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तीन हज़ार और तीन हज़ार और पाँच, यानी आठ हज़ार नौ हज़ार नौ सौ साठ आएगा दोस्तों। कितना आएगा दोस्तों? नौ सौ साठ आएगा। तो जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब हम लोग निकालते हैं इसका कितना रेशियो आएगा। तो चार से काटते हैं, चार दूनी आठ, चार चौक सोलह, चार सौ सोलह, चार चौक चौबीस, यहाँ दो से काटिए बारह और यहाँ तेईस, यानी दोस्तों ट्वेल्व रेशियो ट्वेंटी थ्री आ गया। तो यहाँ पे लिखा हुआ है यदि गैर अधिकारियों की संख्या कितना है, बारह है, तो गैर अधिकारी की संख्या कितना है दोस्तों? यदि अधिकारियों की संख्या बारह है, यानी बारह यूनिट का वैल्यू कितना दिया हुआ है, बारह दिया हुआ है, तो बारह यूनिट का वैल्यू कितना दिया हुआ है, बारह दिया हुआ है, तो तेईस यूनिट का कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा। यानी गैर अधिकारी कितना है दोस्तों, तेईस है, यानी कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी। तो मेनली इसमें करना क्या था दोस्तों, एलिगेशन मेथड लगाना था। अधिकारी गैर अधिकारी चौवन सौ, गैर अधिकारी छब्बीस सौ, पैंतीस सौ साठ हो गया, तो घटा दिए हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके, फिर रेशियो आ गया। रेशियो किसका आया, तो अधिकारी और गैर अधिकारी के नंबर के रेशियो आया, यानी अधिकारी बारह हैं तो गैर अधिकारी तेईस है, यानी बारह यूनिट का वैल्यू बारह दिया हुआ है क्वेश्चन में कि अधिकारी की संख्या कितना है, बारह है। तो मेनली कैसे होता है दोस्तों, अधिकारी है, औसत वेतन क्या होता है, तो औसत वेतन हम लोग कैसे निकालते हैं, टोटल रुपया, टोटल रुपया बटा टोटल संख्या, यानी जो भी डिनोमिनेटर में होगा दोस्तों उसका रेशियो हम लोग यहाँ पे निकलता है, यानी टोटल संख्या तो यहाँ पे निकल गया अधिकारी का और गैर अधिकारी का, ठीक है। तो कितना आया हमारा आंसर, तेईस आया। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू भी समझ में आया होगा कैसे सॉल्व करना है। तो आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्ड बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों, एक विक्रेता ने एक वस्तु एक रुपये में बारह वस्तुएं, एक विक्रेता है जो एक रुपये में बारह वस्तुएं खरीदते हैं, बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने को उसे एक रुपये में कितना वस्तु बेचना चाहिए। जब भी दोस्तों वस्तु का क्वेश्चन रहेगा तो आपको पता होना चाहिए जो रुपया होता है वो वस्तु का क्या होता है दोस्तों, उल्टा होता है, यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। रुपया है जो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वस्तु का, संख्या का, ठीक है। तो इस को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों, तो देखिए बीस परसेंट का लाभ हो रहा है, सीपी और एसपी लिख लीजिए, कितना का लाभ हो रहा है, बीस परसेंट, बीस परसेंट का, तो ये रुपया में आएगा। बीस परसेंट का लाभ हो रहा है, यानी बीस परसेंट कहने का अर्थ क्या है, वन बाई फाइव, यानी सी पी पाँच है तो एस पी कितना होगा, छः होगा। मैंने क्या बताया, रुपया जो होता है वस्तु का उल्टा होता है, तो अब उल्टा क्या होगा दोस्तों, ये वस्तु का संख्या निकल के आ जाएगा, वस्तु का संख्या, तो सिक्स रेशो फाइव आ जाएगा। अब दिया हुआ है कि बारह वस्तु खरीदी, यानी सिक्स यूनिट का वैल्यू कितना दिया हुआ है दोस्तों, बारह दिया हुआ है, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया, बारह बटा छः, यानी दो हो, दो वस्तु हो गया, दो वस्तु। अब निकलना है कि कितने एस पी वाला वस्तु निकालना है, तो पाँच यूनिट का कितना हो जाएगा, दस वस्तु, दस वस्तु हो जाएगा। यानी कौन सा ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हुआ। तो आपने देखा कैसे मैंने चुटकियों में इसका आंसर लाया। तो आइए क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर हमारा इस प्रकार है, जो कि टाइम एंड डिस्टेंस पर आधारित क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक कुत्ते ने एक बिल्ली को 280 मीटर की दूरी पर देखा। बिल्ली एक बार में 10 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ी और कुत्ता भी 24 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से उसे पकड़ने के लिए दौड़ा। तो कुत्ता बिल्ली को पकड़ने में कितना समय लगेगा, यानी पकड़ने में कितना समय लगेगा, उसके लिए मैंने एक ट्रिक किया है दोस्तों कि डिस्टेंस दोनों के बीच कितना है, तो 280 मीटर। तो आप जानते हैं क्या निकालना हमें, तो टाइम निकालना है। टाइम बराबर क्या होगा, डिस्टेंस बटा स्पीड होगा, ये हमेशा दिमाग में रखिए, ठीक है। डिस्टेंस कितना है, यानी दोनों के बीच की दूरी 280 है, 280 बटा में अब स्पीड, स्पीड क्या दिया हुआ है, तो बिल्ली एक बार में 10 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ी और कुत्ता भी 24 किलोमीटर प्रति घंटा की दौड़ा। तो दोनों दोस्तों एक ही दिशा में, क्या है, कुत्ता यहाँ पे है, बिल्ली यहाँ पे है, यानी दोनों एक ही दिशा में दौड़ा, ठीक है। दोनों क्या हुआ, एक ही दिशा में दौड़ा। जब भी एक ही दिशा में दौड़ेगा दोस्तों तो रिलेटिव, रिलेटिव स्पीड होता है वो क्या हो जाता है, माइनस में आ जाता है। माने कि दोनों को रिलेटिव स्पीड कैसे निकलेगा, तो दोनों का स्पीड को हम लोग घटा देंगे, यानी 10 और 24 है तो कितना हो जाएगा, 14 हो जाएगा, 14। ये दोस्तों किलोमीटर प्रति घंटा में है, ठीक है। तो इसको हम लोग मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि ऊपर भी डिस्टेंस हमारा मीटर में है, तो इसको भी जो स्पीड है उसको मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। तो 14 है, मीटर प्रति सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, पाँच बटा अठारह से गुना कर देते हैं, ठीक है। तो बहुत ही आसान तरीके से अब क्या आ जाएगा दोस्तों, 280, ये जो 18 है ऊपर चल जाएगा, इंटू अठारह बटा में चौदह गुने पाँच, ठीक है। तो काटिए चौदह से दो सौ अस्सी बीस बार में, और यहाँ कितना हो जाएगा दोस्तों, आइए थोड़ा नीचे कर लेते हैं, 280 गुना में अठारह अब बटा में चौदह गुने पाँच, ठीक है। तो चौदह से दो सौ अस्सी बीस बार में, पाँच से बीस चार बार में, तो अठारह चौको बहत्तर, यानी ये हमारा जो सेकंड में आया दोस्तों, टाइम है जो सेकंड में आया, क्यों, क्योंकि मीटर है और मीटर प्रति सेकंड, मीटर से मीटर कैंसिल आउट हुआ तो सेकंड बचा, टाइम क्योंकि है, तो बहत्तर सेकंड। तो बहत्तर सेकंड को दोस्तों हम लोग क्या कर सकते हैं, साठ सेकंड प्लस में बारह सेकंड, तो बारह सेकंड होगा, साठ प्लस बारह। तो दोस्तों क्या किया हम लोग, साठ से आप डायरेक्ट डिवाइड कर दिए सेवेंटी टू को, तो सेवेंटी टू को साठ से डिवाइड कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, वन पॉइंट टू मिनट आ जाएगा। कितना आ जाएगा दोस्तों, वन पॉइंट टू मिनट। वही आंसर हमारा दिया गया है ऑप्शन नंबर बी में। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये जो क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर फोर समझ में आया होगा कैसे सॉल्व करना है। तो आइए अब हम लोग अपने सेशन के लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, जो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा इस प्रकार, यदि two root five plus root under one twenty five equal to seven x तो root under eighty plus four root five का मान ज्ञात कीजिए। और सभी ऑप्शन एक्स में, यानी एक्स के वैल्यू में पता, पता करना तो होगा। तो टू रूट फाइव दिया हुआ है, टू रूट फाइव लिख दीजिए, प्लस वन ट्वेंटी फाइव को हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, तो वन ट्वेंटी फाइव को दोस्तों हम लिख सकते हैं फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव, ठीक है।
बराबर सेवन एक्स। यहाँ तक समझ में आ गया। टू रूट फाइव प्लस में ये जो पच्चीस है बाहर निकलेगा तो पाँच हो जाएगा, यानी five root five equal to seven x हो गया दोस्तों। अब देखिए रूट फाइव रूट फाइव और ये टू है फाइव है, दोनों ऐड हो सकता है अब, तो सेवन रूट फाइव आ गया दोस्तों। कितना आ गया दोस्तों, सेवन रूट फाइव बराबर में सेवन एक्स। सेवन से सेवन कैंसिल आउट हो गया तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया दोस्तों, रूट फाइव आ गया। कितना आ गया एक्स का वैल्यू, रूट फाइव। अब हमें इसका वैल्यू चाहिए अस्सी रूट अंडर अस्सी प्लस फोर रूट फाइव। तो रूट अंडर अस्सी को दोस्तों हम लोग लिख सकते हैं रूट अंडर, क्या लिख सकते हैं दोस्तों, रूट अंडर अस्सी को तो सोलह पच्चीस अस्सी होता है। कितना होता है, रूट अंडर सोलह इंटू फाइव लिख सकते हैं। इसको अगर बाहर निकालें दोस्तों तो फोर रूट फाइव आएगा और प्लस में फोर रूट फाइव, यानी कितना आएगा दोस्तों, एट रूट फाइव। कितना आएगा दोस्तों, एट रूट फाइव। डायरेक्ट हम लोग निकाल लेंगे तो eight root five, root five का वैल्यू कितना आया, एक्स आया, यानी एट रूट फाइव का वैल्यू एक्स, यानी एट एक्स हमारा क्या होगा दोस्तों, आंसर हो गया। कौन सा ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हुआ। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये जो क्वेश्चन था ये समझ में आएगा। तो आइए दोस्तों एक और क्वेश्चन है जो काफ़ी ईजी है, उसको भी कर लेते हैं। ये सब पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा इस प्रकार है, समांतर श्रेणी टू सेवन बारह का दस दसवां पद क्या होगा। तो दोस्तों ये एपी में समांतर श्रेणी मतलब एपी, यानी सबका डिफरेंस कितना है, पाँच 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 पाँच, तो दसवां पद क्या होगा। तो दोस्तों हम लोग जानते हैं एपी का टी एन बराबर यानी नंबर ऑफ टर्म दस दस है, तो टी एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D. A मतलब पहला टर्म, डी मतलब डिफरेंस, एन मतलब कितना पद निकालना है। तो टी टेन यानी दसवां पद निकालना है, तो ए कितना, पहला अंक, पहला जो नंबर कितना है टू है, प्लस एन मतलब कितना पद निकालना है, दसवां पद निकालना है, टेन माइनस वन, और डी मतलब क्या है, डिफरेंस, कितना का डिफरेंस है, पाँच पाँच, यानी पाँच का डिफरेंस है। बस सॉल्व कर देंगे, टू प्लस में ten minus one nine, nine into five forty five, यानी पैंतालीस प्लस दो कितना हो गया दोस्तों, फोर्टी सेवन। यानी दोस्तों हमारा जो आंसर होगा वो कितना होगा, फोर्टी सेवन, यानी दसवां पद कौन सा होगा, फोर्टी सेवन होगा। दोस्तों ये था कुछ क्वेश्चन, उम्मीद करते हैं कि आपको सहूलियत होगा एग्जाम क्रैक करने के लिए और समझने के लिए चैप्टर को। तो दोस्तों यदि सेशन पसंद हो रहा हो तो हमारे चैनल maths से दोस्ती को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए सेशन में एक नए टॉपिक कवर करते हुए। आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद, वंदे मातरम।